नमस्कार दोस्तों, N T V motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, chanakya neeti chanakya द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। chanakya एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए chanakya की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
दोस्तों, आचार्य chanakya ने chanakya neeti में अपने अनुभवों के आधार पर मानव जीवन को जीने के सही तरीके बताए। यदि हम में से कोई भी व्यक्ति उनके द्वारा दी गई नीतियों के आधार पर अपना जीवन जीना शुरू कर दे तो वो व्यक्ति हर कार्य में सफलता प्राप्त करेगा और हमेशा सुखी रहेगा। दोस्तों, chanakya neeti के अनुसार अवगुणों से दूर रहने वाले लोग हमेशा ही सुख भोगते हैं। जिस किसी मनुष्य में अवगुण होते हैं या वो अवगुणों की नीतियों पर चलता है तो वो हमेशा दुखी रहता है और अपने कार्य में हमेशा ही उसे बाधाएं मिलती हैं। उसे अपने जीवन में तनाव, भ्रम और कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए chanakya neeti की माने तो मनुष्य को हमेशा सुखी रहने के लिए इन दो अवगुणों से कोसों दूर रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं दो अवगुणों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। नंबर एक, किसी की बुराई ना करें। दोस्तों, chanakya neeti के अनुसार कभी भी किसी इंसान की बुराई नहीं करनी चाहिए। दूसरों की बुराई करने पर धीरे धीरे ये हमारी आदत में परिवर्तित हो जाती है और हमें दूसरों की बुराई करने की एक बुरी आदत लग जाती है, जिससे निजात पाना बहुत ही मुश्किल है। और हमारी इस प्रकार की घटिया आदत की वजह से कई बार हमें नुकसान हो सकते हैं। इसलिए जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी ऐसे अवगुण को छोड़ देना चाहिए। chanakya का मानना है, बुराई करने वाले लोगों की समाज में कोई इज्जत नहीं होती और ये अवगुण हमारे मस्तिष्क में नकारात्मक विचारों को उत्पन्न करते हैं। जिन लोगों में इस तरह का अवगुण पाया जाता है वो जीवन में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाते। इसलिए हमें ना तो किसी की बुराई करनी चाहिए और ना ही किसी की बुराई सुननी चाहिए। हमेशा अच्छी आदतों को अपनाएं और बुराई तथा बुराई करने वाले लोगों से दूरी बनाएं। हमेशा हर व्यक्ति की बात सुनें और उनकी बातों में से सिर्फ और सिर्फ अच्छी बातों को ही ग्रहण करें।
नंबर दो, बिल्कुल भी लालच ना करें। दोस्तों, आपने ये कहावत तो जरूर सुनी होगी कि लालच बुरी बला है। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने अपनी chanakya neeti में यह बताया है कि कभी भी किसी इंसान को लालच नहीं करनी चाहिए। उन्होंने लालच की तुलना बीमारी से करके कहा है कि जो व्यक्ति लालच करता है वो अपना सुख चैन सब कुछ खो देता है और उसे अपने जीवन में कुछ पाने की इतनी लालसा हो जाती है कि वो व्यक्ति बुराई और गलत रास्ते पर चलने लगता है, जिसकी वजह से वो कई मुसीबतों में पड़ जाता है। दोस्तों, लालच में अंधा होकर व्यक्ति कभी-कभी इस हद तक गुजर जाता है कि वो अपने तमाम सुख संपत्ति को खो बैठता है और वो व्यक्ति अपनी सुख सुविधाओं से संतुष्ट नहीं रहता, उसे बहुत ज़्यादा पाने की इच्छा लगी रहती है। सुखी और संतुष्ट जीवन जीने के लिए व्यक्ति को लालच जैसी बीमारी को अपने से दूर रखना चाहिए।
दोस्तों, N T V motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.